Hello traders, welcome back to my channel the MarketVerse. इस video में मैं आप लोगों के साथ अपनी intraday analysis शेयर करूंगा जिसमें कम से कम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो 1:2 या फिर इससे ज़्यादा का होगा। तो चलिए आज के इस बेहतरीन वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग उन स्टॉक्स को डिस्कस कर लेते हैं जिसे मैंने आप लोगों के साथ आज के इंट्राडे सेशन के लिए शेयर किया था। तो आज के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक था डीएलएफ। इसके अंदर ट्रेडर्स आज हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही शानदार हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था, वो भी एक हायर वॉल्यूम्स के साथ में। और उसके बाद ये अपने इसी लेवल को रीटेस्ट करने के लिए आया और फिर इसके अंदर हमारा जो टारगेट था वो सक्सेसफुली अचीव हुआ है। तो I hope traders आप सभी लोगों ने डीएलएफ के अंदर एक बहुत ही बेहतरीन प्रॉफिट जरूर जनरेट किया होगा। हालांकि इसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि हमारा जो स्टॉप लॉस था वो 478 पर था और सिर्फ 5 पैसा से इसके अंदर हमारा जो स्टॉप लॉस है वो हिट होने से बच गया। तो इतनी बेहतरीन एनालिसिस के लिए मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिएगा। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा दूसरा इंट्राडे स्टॉक था चोलाफिन। इसके अंदर हम लोगों ने बाई साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया था, लेकिन हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर हम लोग को एक ब्रेकडाउन होते हुए नजर आया और बाई साइड में कोई भी एंट्री ट्रिगर नहीं हुआ है। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था अपोलो हॉस्पिटल्स। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि आज इसके अंदर भी हम लोग को एक बहुत ही बेहतरीन ब्रेकआउट देखने का मौका मिला लगभग 9:30 बजे के आसपास में। और उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर हल्का सा ये रिटेस्ट करने के लिए भी आया और फिर एग्जैक्टली हमारा जो टारगेट था यानी कि 4620 के आसपास का ये हाई जाकर के बनाया है। तो I hope traders आप सभी लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आ रही होगी। और अगर आप लोगों ने आज अपोलो हॉस्पिटल के अंदर कोई भी ट्रेड इनिशिएट किया था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आज के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था डॉक्टर रेड्डी। इसके अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही अच्छा खासा हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था 10 बजे के आसपास में। उसके बाद ये अपने इसी लेवल को रीटेस्ट करने के लिए आया, फिर इसके अंदर हल्का सा मोमेंटम जनरेट होता हुआ नजर आया है। हालांकि इसके अंदर हमारा जो टारगेट था वो 4550 का था, जिसको आज ये अचीव नहीं कर पाया और आज लगभग 4540 के आसपास का ही इसके अंदर हाई बनते हुए नजर आया है। तो पर्सनली डॉक्टर रेड्डी के अंदर मैंने कोई भी ट्रेड आज इनिशिएट नहीं किया था। अगर आप में से किसी ने भी इसके अंदर कोई ट्रेड इनिशिएट किया था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप लोगों ने इसके अंदर प्रॉफिट जनरेट किया या फिर आप लोगों का ट्रेलिंग स्टॉप लॉस इसके अंदर हिट हुआ है। और आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था एशियन पेंट्स। एशियन पेंट्स के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि आज ये बहुत बार अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करने का ट्राई किया है और मॉर्निंग सेशन में इसके अंदर बहुत सारे फेक ब्रेकआउट्स हम लोग को होते हुए नजर आए। और इसीलिए मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर सबसे पहला अपडेट आप लोगों को आज यही प्रोवाइड किया था कि एशियन पेंट के अंदर बाई रूल हम लोग को एग्जिट कर लेना चाहिए, क्योंकि भले ही 5 मिनट का कैंडल क्लोजिंग दे चुका था लेकिन 15 मिनट का जो कैंडल है वो क्लोजिंग नहीं दिया था। और हमारा रूल यही कहता है कि अगर 15 मिनट का कैंडल अपने रेजिस्टेंस के ऊपर में क्लोजिंग नहीं देता है तो फिर हम लोग उस ट्रेड से कॉस्ट टू कॉस्ट या फिर हल्का सा लॉस लेकर के भी निकल जाएंगे। और जैसे ही 9:30 हुआ था यानी कि फर्स्ट 15 मिनट का कैंडल का क्लोजिंग हो चुका था, उसके बाद मैंने आप लोगों को अपने टेलीग्राम चैनल पर अपडेट प्रोवाइड कर दिया था। तो I hope traders इस अपडेट के कारण भी बहुत सारे लोगों का आज लॉस बच गया होगा, क्योंकि अगर हम लोग cost to cost Asian Paints के अंदर से नहीं निकलते तो हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ से इसके अंदर हल्का सा रिवर्सल हुआ था और ये जाकर के लो बनाया है 3112 के अराउंड में, यानी कि इजीली हमारे स्टॉप लॉस को ये हिट कर जाता। और उसके बाद ट्रेडर्स लगभग 12 बजे के आसपास में हम लोग को यहाँ पर एक ब्रेकआउट जरूर देखने का मौका मिला था। इसका जो कैंडल क्लोजिंग है वो भी अपने रेजिस्टेंस के ऊपर में ये कर दिया था। फिर ये अपने इस लेवल को बार बार रिटेस्ट करने के लिए आ रहा था। तो फिर मैंने आप लोगों को एक और अपडेट प्रोवाइड किया था कि एशियन पेंट के अंदर अब हम लोग ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं, क्योंकि 15 मिनट का जो कैंडल है अब क्लोजिंग दे चुका है रेजिस्टेंस के ऊपर में। लेकिन उसके बाद ये कंप्लीटली साइडवेज मोमेंटम देते हुए नजर आया हम लोग को और इसके अंदर भी लास्ट में हम लोगों ने कॉस्ट टू कॉस्ट he exit किया है। तो एशियन पेंट के अंदर ट्रेडर्स आज दो बार हम लोग एंट्री ले सकते थे, लेकिन दोनों बार हम लोगों ने कॉस्ट टू कॉस्ट अपने ट्रेड को एग्जिट किया है। तो I hope आप सभी लोगों को कोई भी लॉस इसके अंदर नहीं हुआ होगा। और साथ ही में ट्रेडर्स आप लोग ये भी जरूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरी जो अपडेट्स रहती हैं टेलीग्राम चैनल पर, मैंने आप लोगों को जो लाइव अपडेट्स प्रोवाइड करता हूं हर एक ट्रेड के बारे में कि कहां पर हम लोग को स्टॉप लॉस रखना चाहिए, कहां पर हमारा टारगेट रहना चाहिए। आज लास्ट में भी एशियन पेंट के अंदर हम लोगों ने अपने स्टॉप लॉस को बहुत ही ज़्यादा टाइट कर दिया था, यानी कि सिर्फ 2 पॉइंट का स्टॉप लॉस था। और अगर यहाँ से मोमेंटम आता है एशियन पेंट के अंदर तो 2 पॉइंट स्टॉप लॉस के साथ साथ हो सकता था हम लोग 14-15 पॉइंट का टारगेट बुक करते। तो ट्रेडर्स मैं जानना चाहूंगा कि जो भी अपडेट्स मैं आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करता हूँ, इससे आप लोगों को कोई फायदा हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, या फिर आप लोग कुछ सजेशन भी देना चाहते हैं मुझे मेरी अपडेट्स को लेकर के, तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो ट्रेडर्स इन सारे स्टॉक्स के साथ साथ कुछ ऐसे भी स्टॉक्स थे जिसके अंदर हम लोगों ने सेलिंग साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया था, जैसे कि IEX, ultra cement और टैनला। और ये तीनों स्टॉक्स का एनालिसिस मैंने आप लोगों को इसलिए प्रोवाइड किया था कि अगर मार्केट के अंदर हम लोग को हल्का सा भी सेलिंग प्रेशर क्रिएट होता हुआ नजर आएगा तो हम लोग इन सारे स्टॉक्स के अंदर ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन जैसा कि हम लोग देख सकते हैं कि आज मार्केट के अंदर हल्का सा ही वीकनेस नजर नहीं आया था और इसी कारण से अल्ट्रा सीमेंट और IEX के अंदर हम लोग को कोई भी ट्रेड लेने का मौका नहीं मिला। और हम लोग देख सकते हैं कि IEX के अंदर भी एग्जैक्टली हमारा जो सपोर्ट जोन था वहीं से एक अच्छा खासा मोमेंटम जनरेट होता हुआ नजर आया है। लेकिन टैनला के अंदर हम लोग को एक एंट्री लेने का मौका जरूर मिला था। अगर हम लोग इसे 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर देखेंगे तो यहाँ पर हम लोग को एक ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल चुका था। उसके बाद ये बहुत ही अच्छी तरह से अपने इस लेवल को रीटेस्ट करने के लिए गया था। फिर यहाँ पर बहुत देर तक इसके अंदर कंसोलिडेशन भी हुआ था। और टैनला के अंदर मैंने आप लोगों को अपने टेलीग्राम चैनल पर अपडेट भी प्रोवाइड किया था कि वॉल्यूम जो है वो टोटली ड्राई हो चुका है, यानी कि अगर हम लोग 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर इसका वॉल्यूम चेक करेंगे तो वो लगभग 800 या 900 के आसपास में ही दिखा रहा था। और इसीलिए मैंने आप लोगों को सजेस्ट भी किया था कि अब इसके अंदर जो रिस्क है वो बहुत ही ज़्यादा है, तो अगर आप लोग चाहे तो 725 यानी कि कॉस्ट के आसपास में ही इस ट्रेड को बुक कर सकते हैं या फिर अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके 727 पर रख सकते हैं। और ट्रेडर्स ये अपडेट मैंने आप लोगों को 10:40 के आसपास में प्रोवाइड किया था और उसके बाद लगभग 10:50 के आसपास में इसके अंदर बहुत ही शानदार अपसाइड मोमेंटम जनरेट हुआ इसके बाद मैंने आप लोगों के लिए एक पोल भी क्रिएट किया था ये जानने के लिए कि कितने लोगों ने टैनला के अंदर कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट कर लिया था और मुझे ये देख करके बहुत ही ज़्यादा खुशी हुआ कि मेरे अपडेट देने के कारण बहुत सारे लोगों का आज एक लॉस होता हुआ बच गया। तो इसीलिए अगर आप लोग चाहे तो मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, इसका जो लिंक है वो आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और साथ ही में मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर आपको मेरी एनालिसिस पसंद आ रही है और चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप लोग इस ज्वाइन बटन पर क्लिक करके 89 रुपीज पर मंथ के ऑफर प्राइस पर इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और जितने भी लोग मेरे चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन करते हैं उन सारे लोगों को ये सारी बेनिफिट्स देखने के लिए मिल जाएंगी जो अभी आपके स्क्रीन पर है। और साथ ही में ट्रेडर्स आप सभी लोगों को इस ग्रुप में जुड़ने का मौका मिलेगा जहां पर मैं stockmarket से जुड़े हुए सारे न्यूज को कवर करता हूं। जितने भी कंपनीज का रिजल्ट, डिविडेंड या फिर जो भी अनाउंसमेंट होता है वो सारी चीजें मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। तो अगर आप लोग भी stockmarket से जुड़े हुए न्यूज को देखना चाहते हैं या अपडेटेड रहना चाहते हैं तो मेंबरशिप को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। और साथ ही में जितने भी लोग मेंबरशिप को ज्वाइन करते हैं उन सभी लोगों को मंथ में 2 बार मुझसे लाइव डिस्कशन करने का मौका मिलेगा, जिसके अंदर वो लोग अपनी इंट्राडे प्रॉब्लम्स को डिस्कस कर सकते हैं या फिर किसी स्पेसिफिक स्टॉक के अंदर कोई कंफ्यूजन है तो मैं पूरी कोशिश करूंगा कि उस कंफ्यूजन को दूर कर सकूं। तो चलिए ट्रेडर्स, अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन स्टॉक्स को जिसे हम लोग मंडे के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं और जिन स्टॉक्स के अंदर मंडे को हम लोग को पोटेंशियली कोई भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है। तो मंडे के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक तो अपोलो हॉस्पिटल ही रहने वाला है, क्योंकि आज इसके अंदर बहुत ही बेहतरीन ब्रेकआउट देखने का मौका मिला हम लोग को। फिर हम लोग देख सकते हैं कि ये अपनी ट्रेंड लाइन को बहुत ही अच्छी तरह से रिस्पेक्ट दिया है और अपने दूसरे रेजिस्टेंस के आसपास में पहुंच चुका है। इसके बारे में मैंने आप लोग को आज टेलीग्राम चैनल पर भी अपडेट दिया था कि अगर ये 4620 के रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देता है तो एक और हायर टारगेट हम लोग इसके अंदर अचीव कर सकते हैं, जिसको आज ये ब्रेकआउट नहीं दे पाया। तो इसीलिए हम लोग इसको मंडे के लिए भी अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रखेंगे, क्योंकि अब इसके अंदर एक रेक्टेंगुलर पैटर्न के साथ साथ एक बहुत ही खूबसूरत सा कप और हैंडल पैटर्न भी बनते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में अगर मंडे के दिन ये अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देता है तो एक अच्छा खासा इंट्राडे मूव हम लोग इसके अंदर कैप्चर कर सकते हैं। तो इसका जो लेवल्स है वो मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा या फिर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। लेकिन ट्रेडर्स मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप लोग भी मेरी तरह सपोर्ट और रेजिस्टेंस को ड्रॉ कर लीजिए, ताकि लाइव मार्केट में आप लोग और भी ज्यादा क्लैरिटी के साथ अपने ट्रेड्स को एग्जीक्यूट कर पाए। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा दूसरा इंट्राडे स्टॉक रहेगा HDFC AMC। हम लोग देख सकते हैं कि HDFC AMC अपने इस रेजिस्टेंस जोन के आसपास में पहुंच चुका है और यहीं पर जाकर के हल्का सा कंसोलिडेशन भी होता हुआ नजर आया है। तो ऐसे में अगर मंडे के दिन ये अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक कर देता है, इसके ऊपर सस्टेन करता है, तो एक अच्छा खासा मूवमेंट हम लोग इसके अंदर भी कैच कर सकते हैं। और अगर हम लोग इस चार्ट को वन डे के टाइम फ्रेम में भी देखेंगे तो पाएंगे कि 1860 का जो लेवल है वो इसके लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल लेवल है। और वन डे के टाइम फ्रेम में भी यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छी तरह से एक रेक्टेंगुलर जोन में कंसोलिडेट कर चुका है और आज एक बहुत ही अच्छे वॉल्यूम के साथ में यहाँ पर एक कैंडल बनते हुए दिख रहा है। तो ऐसे में 1860 के ऊपर में ये निकलता है तो एक अच्छा खासा इंट्राडे मूव हम लोग कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग इसे जरूर अपने रडार पर रखिएगा। और मंडे के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा टेकेम। टेकेम के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा कप और हैंडल पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में ये जो जोन है इसके लिए बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। पहले भी अगर हम लोग देखेंगे 15 मिनट के टाइम फ्रेम में ही तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि यही जोन इसके लिए ऑलरेडी पहले भी बहुत ही अच्छा रेजिस्टेंस का काम कर चुका है और आज सारे IT stocks के अंदर एक अच्छा खासा मोमेंटम हम लोग को जनरेट होता हुआ नजर आया है। तो मंडे के दिन अगर ये ब्रेक करता है अपने रेजिस्टेंस को तो एक अच्छा खासा इंट्राडे मूव हम लोग निश्चित ही इसके अंदर भी कैच कर सकते हैं। और मंडे के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा ल्यूपिन। ल्यूपिन के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा बुलिश पेनेंट पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए बहुत ही अच्छा रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। ऑलरेडी ये बहुत बार इसी ट्रेंड लाइन पर रेजिस्टेंस फेस कर चुका है। तो ऐसे में मंडे के दिन अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है, इसके ऊपर सस्टेन करता है, तो एक अच्छा खासा इंट्राडे मूव हम लोग को ल्यूपिन के अंदर भी कैच करने का मौका मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग ल्यूपिन को भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। और मंडे के लिए ट्रेडर्स आगे के इंट्राडे स्टॉक्स को डिस्कस करने से पहले मैं आप सभी लोगों को एक बार फिर से याद दिलाना चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिएगा। साथ ही में आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप लोगों से एक भी intraday analysis वीडियो मिस नहीं हो पाए। और इसके साथ साथ ट्रेडर्स मैं आप लोगों को धन्यवाद कहना चाहूंगा, कल के वीडियो पर आप सभी लोगों के बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट्स मुझे पढ़ने के लिए मिले और बहुत सारे लोगों ने कमेंट सेक्शन में कुछ स्टॉक से रिलेटेड अपने डाउट्स को पूछा था, तो मैं पर्सनली सभी के डाउट्स को ऑलरेडी क्लियर कर चुका हूं। I hope आप लोगों को मेरे रिप्लाई से थोड़ा बहुत हेल्प जरूर मिला होगा। और अगर आप लोगों को अभी भी किसी अदर स्टॉक्स के अंदर कोई डाउट है या फिर कंफ्यूजन है तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा, मुझे आप लोगों की मदद करने में बहुत ही ज्यादा खुशी होगी। तो चलिए अब हम लोग आगे के इंट्राडे स्टॉक्स को डिस्कस कर लेते हैं। तो मंडे के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा अडानी पोर्ट। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन है इसके लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। इसी जोन के ब्रेकआउट और रिटेस्ट के बाद हम लोग को एक अच्छा खासा मोमेंटम मिलते हुए नजर आया था और अब यही जोन इसके लिए बहुत ही अच्छी तरह से रेजिस्टेंस का भी काम कर रहा है और आज ये पूरे दिन अपने इसी रेजिस्टेंस को ब्रेक करने का ट्राई किया है। तो मंडे के दिन अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक करता है तो एक अच्छा खासा इंट्राडे मूव हम लोग अडानी पोर्ट के अंदर भी कैच कर सकते हैं। और मंडे के लिए ट्रेडर्स मेरा आखिरी इंट्राडे स्टॉक रहेगा SBI card. इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत सा असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में आज ये 900 के ऊपर में भी क्लोजिंग दे चुका है। तो अगर मंडे को ये 903 के लेवल को ब्रेक कर देता है, उसके ऊपर अच्छे से सस्टेन करता है, वो भी अच्छे वॉल्यूम के साथ में, तो इसके अंदर भी हम लोग को एक बहुत ही अच्छा इंट्राडे मूव कैप्चर करने का मौका मिल सकता है। तो ट्रेडर्स इन सारे स्टॉक्स को आप लोग अपने वॉचलिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं मंडे के इंट्राडे सेशन के लिए।
और इन सारे स्टॉक्स के साथ साथ कुछ ऐसे भी अदर स्टॉक्स हैं जो ऑलरेडी मेरे रडार पर हैं, जैसे कि कोटक बैंक, रिलायंस, वोल्टास, बजाज फिनसर्व। और इन सब के अलावा भी अभी वीकेंड है तो कुछ और इंट्राडे स्टॉक्स का एनालिसिस मैं निश्चित तौर पर करने वाला हूं। तो ये सारे स्टॉक्स का एनालिसिस मैं आप लोगों के साथ मंडे मार्केट खुलने से पहले ही अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। तो इसीलिए अगर अभी तक आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो प्लीज इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। और ट्रेडर्स, अंत में मैं बस इतना कहना चाहूंगा कि मैं हमेशा ट्राई करता हूं कि अपने लेवल से मैं आप सभी लोगों की मदद कर पाऊं। जितना भी हो पाता है लाइव मार्केट में मैं आप सभी लोगों के लिए अपडेट्स भी प्रोवाइड करता हूं। और साथ ही में ये सारी जो एनालिसिस है आप लोग देख रहे हैं जिसके अंदर हम लोग का टारगेट अचीव होता है, इन सारे स्टॉक्स को खोजने में भी बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगता है। तो इसीलिए आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और साथ ही में ट्रेडर्स, अगर आप लोग ये जानना चाहते हैं कि कैसे मैं अपने इंट्राडे स्टॉक्स को सेलेक्ट करता हूँ, कैसे उनके अंदर के लेवल्स और स्टॉप लॉस को डिसाइड करता हूँ, तो आप सभी लोगों के लिए ऑलरेडी मैंने ये वीडियो बना दिया है जो अभी आपके स्क्रीन पर शो कर रहा होगा। ये भले ही 45 मिनट का वीडियो है, लेकिन अगर आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो आप लोग को भी इंट्राडे ट्रेडिंग के अंदर और भी ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा। तो इसीलिए आप लोग जरूर इस वीडियो को भी एक बार चेक कर लीजिएगा और साथ ही में the market verse learning channel को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।